जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार RS STUDY TRICK परिवार में। और जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे हो और आप सभी को पता है कि अपनी राम सिंह यादव की पुस्तक के पूरे 50 पेपर कंप्लीट हो चुके हैं और उसके बाद में अपनी चल रही है राम सिंह यादव की थ्योरी बुक, जिसमें हमने गणित और विज्ञान से संबंधित सभी प्रश्न कंप्लीट कर लिए हैं। और उसके बाद में आपका पार्ट दर पार्ट जीके चल रहे हैं, जिसके चार पार्ट कंप्लीट कर चुके हैं और आज पांचवा पार्ट है और कल नेक्स्ट छठवां पार्ट आने वाला है, जिसमें जीके के भी कंप्लीट क्वेश्चन हो जाएंगे। उसके बाद में आपकी ये पुस्तक भी कंप्लीट हो जाएगी। तो करते हैं शुरुआत। शुरुआत से पहले यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ताकि आने वाले वीडियो की पल पल की अपडेट आप तक मिलती रहे। इसके साथ ही इन सभी की पीडीएफ और अनेक प्रकार के नोट्स प्राप्त करने के लिए हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो आज का पहला क्वेश्चन और आपकी इस पुस्तक का पाँच सौ नवासी नंबर क्वेश्चन, जिसमें भारतीय और अंतर्राष्ट्रीय प्रमुख व्यक्तित्व या उन महापुरुषों के बारे में बताया गया है जिनके बारे में हमें पढ़ना अनिवार्य है, चाहे आप कंपटीशन की तैयारी करो या ना करो, उनके बारे में हमें जानकारी होना अनिवार्य है। तो पहला प्रश्न है, स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, ये किसने कहा था? आपके कंपटीशन के तौर पे देखें तो यहाँ पे चारों ऑप्शन ही आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पहला ऑप्शन दिया गया नेताजी सुभाष चंद्र बोस का। तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस के बारे में आप सभी जानते हो कि इनको इनको नेताजी की उपाधि किसने दी थी? नेताजी सुभाष चंद्र बोस को नेताजी की उपाधि एडोल्फ हिटलर ने दी थी। और सुभाष चंद्र बोस ने ही महात्मा गांधी जी को राष्ट्रपिता या बापू की उपाधि दी थी। इसके अलावा नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने 1938 में कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता की थी और उन्नीस सौ उनतालीस में उन्होंने कांग्रेस से अलग होकर एक पार्टी की स्थापना की जिसका नाम था फॉरवर्ड ब्लॉक। और उन्नीस सौ तैंतालीस में आज़ाद हिंद फौज को अपने अधीन लेकर पुनर्गठन किया था। इसीलिए आज़ाद हिंद फौज को प्रसिद्धि दिलाने का श्रेय भी सुभाष चंद्र बोस को दिया जाता है। यहाँ पे भगत सिंह को कौन नहीं जानता, इंकलाब जिंदाबाद जिनका नारा था। भगत सिंह तेईस मार्च, भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु एक साथ देश के लिए हंसते हंसते जुमे थे। दादा भाई नौरोजी ब्रिटिश संसद में भारतीय सदस्य, पहले भारतीय सदस्य कौन थे? दादा भाई नौरोजी थे, जिन्होंने ब्रिटिश की और संपत्ति के अपहरण का नारा दिया था। इसके अलावा दादा भाई नौरोजी की एक पुस्तक थी the poverty of un British rule, यह भी किसकी पुस्तक थी? यह आपके दादा भाई नौरोजी की पुस्तक थी। यहाँ पे बाल गंगाधर तिलक ने यह नारा दिया था, स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। बाल गंगाधर तिलक की 1920 में, कब? 1920 में असहयोग आंदोलन के दौरान बाल गंगाधर तिलक की मृत्यु हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसिद्ध गीत सारे जहां से अच्छा की रचना किसने की थी? जयदेव, मोहम्मद इकबाल, रविंद्रनाथ टैगोर या बंकिम चंद्र चटर्जी? तो सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, ये गीत किसने रचा था? जयदेव, मोहम्मद इकबाल, रविंद्रनाथ टैगोर या बंकिम चंद्र चटर्जी? बंकिम चंद्र चटर्जी की बात करें तो इन्होंने एक प्रसिद्ध पुस्तक लिखी थी जिसका नाम क्या था? जिसका नाम था आनंद मठ। और इनकी इस आनंद मठ पुस्तक से ही क्या लिया गया है? वंदे मातरम, जो भारत का राष्ट्रगीत है, वह लिया गया, जो कांग्रेस के अठारह सौ छियानवे के कलकत्ता अधिवेशन में सबसे पहले गाया गया था।
यहाँ पे रविंद्रनाथ टैगोर ने किस पुस्तक की रचना की थी? रविंद्रनाथ टैगोर ने गीतांजलि की रचना की थी। गीतांजलि के लिए रविंद्रनाथ टैगोर को 1913 में भारत का पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार, सॉरी भारत का पहला नोबेल पुरस्कार दिया गया था। ज्ञानपीठ पुरस्कार जी शंकर कुरूप को दिया गया था, जो मलयालम भाषा के लिए 1965 में दिया गया था। नोबेल पुरस्कार दिया गया था। ये भारत के ही नहीं एशिया के पहले व्यक्ति थे जिन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया था। इस गीत की रचना मोहम्मद इकबाल ने की थी। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसे लेडी विथ द लैंप के नाम से जाना जाता है? Florence Nightingale, Sarojini Naidu, Annie Besant या इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री थी। उन्नीस सौ इकहत्तर में जब बांग्लादेश को मुक्ति के लिए संघर्ष चला था उस समय भारत की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी। इसके अलावा उन्नीस सौ चौहत्तर में जब पहला परमाणु परीक्षण हुआ था पोखरण में इस्माइल बुद्धा के नाम से, उस समय भी भारत की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी। यहाँ पे Florence Nightingale option number C right होगा, लेडी विद द लैंप के नाम से जाना जाता है। एनी बेसेंट भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष, और यदि पूछा जाए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष तो सरोजिनी नायडू थी, अन्यथा पहली महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुरुदेव के नाम से प्रसिद्ध कौन है? लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, रविंद्रनाथ टैगोर या बंकिम चंद्र चटर्जी। तो लाला लाजपत राय को शेर पंजाब के नाम से जाना जाता है, जिन्होंने साइमन कमीशन के विरोध में अपनी जान दे दी थी और उन्होंने कहा था कि मेरे शरीर पर पड़ी एक एक लाठी ब्रिटिश के कफन में कील सिद्ध होगी। यहाँ पे ऑप्शन बी दिया गया बाल गंगाधर तिलक, जिनके बारे में हम पढ़ चुके हैं। बाल गंगाधर तिलक की एक प्रसिद्ध पुस्तक है जिसका नाम था गीता रहस्य। गीता रहस्य नामक पुस्तक के लेखक बाल गंगाधर तिलक थे। परंतु यदि पूछा जाए गीता और महाभारत के रचनाकार कौन थे, गीता पुस्तक के लेखक थे आपके कौन थे? गीता पुस्तक के लेखक महर्षि वेदव्यास थे, परंतु गीता रहस्य पुस्तक के लेखक बाल गंगाधर तिलक थे। रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव के नाम से जाना जाता है, इनके बारे में हमने चर्चा कर ली है। बंकिम चंद्र चटर्जी की भी बात कर ली है। राष्ट्रगीत वंदे मातरम की रचना की थी उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ छियानवे के कोलकाता अधिवेशन में गाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? Doctor Rajendra Prasad, doctor Radhakrishnan, V V Giri या डॉक्टर जाकिर हुसैन। यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए दिया गया डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इसका राइट आंसर भी होगा। राजेंद्र प्रसाद भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे। डॉक्टर राधाकृष्णन कौन थे? ये भी कुछ प्रथम थे, तो ये प्रथम उपराष्ट्रपति थे। राज्यसभा के प्रथम सभापति भी डॉक्टर राधाकृष्णन थे। ये कैसे हो सकता? क्योंकि उपराष्ट्रपति ही राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं। V V Giri most important question बनता है इनसे कि एकमात्र ऐसे राष्ट्रपति है वी वी गिरी जी जो द्वितीय चक्र मतगणना से विजय हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, ममता बनर्जी किस राजनीतिक पार्टी से संबंधित है? अभी तो बहुत चर्चा में है ममता बनर्जी भी। आपको पता है एक रिपोर्ट आई है, एक इंडेक्स आई है जिसके अकॉर्डिंग आपके जो भारत के सभी राज्यों के सीएम है उसकी प्रॉपर्टी की चर्चा की है। उसमें सबसे कम प्रॉपर्टी वाली महिला, सॉरी सबसे कम प्रॉपर्टी वाली मुख्यमंत्री है ममता बनर्जी, जिसकी संपत्ति मात्र पंद्रह लाख है। अब आप बता सकते हो एक मुख्यमंत्री है और जिसकी संपत्ति मात्र और मात्र पंद्रह लाख की है। यहाँ पे ममता बनर्जी पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री है। ऑप्शन बी राइट होगा, तृणमूल कांग्रेस। अभी अभी चर्चा का विषय है ममता बनर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष कौन था? पंडित नेहरू, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, महात्मा गांधी, वोमेश चंद्र बनर्जी। तो कांग्रेस के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पिचासी में होती है डफरिन के समय में, और किसके द्वारा की जाती है? स्कॉटलैंड के एक आईसीएस अधिकारी थे ए ओ ह्यूम, उनके द्वारा की जाती है। और पहला अधिवेशन आपके मुंबई में किसकी अध्यक्षता में संपन्न होता है? वोमेश चंद्र बनर्जी की अध्यक्षता में संपन्न होता है। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। इस तरह वोमेश चंद्र बनर्जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष थे। महात्मा गांधी जी ने केवल और केवल एक बार कांग्रेस की अध्यक्षता की थी, वो भी कब? वो की थी 1924 में। कहाँ पे? कर्नाटक के बेलगांव में महात्मा गांधी जी ने कांग्रेस की अध्यक्षता की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, जय हिंद का नारा किसने दिया था? जय हिंद सुभाष चंद्र बोस, महात्मा गांधी, भगत सिंह, आबिद हसन सपरानी। भगत सिंह आपको पता है इंकलाब जिंदाबाद। महात्मा गांधी भारत छोड़ो आंदोलन 1942 के दौरान इन्होंने एक नारा दिया था, करो या मरो का। यहाँ पे जय हिंद, दिल्ली चलो, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, सुभाष चंद्र बोस ने नारा दिया था। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पे। वंदे मातरम किसने लिखा, ये हम चर्चा कर चुके हैं। भारत का राष्ट्रीय गीत आनंद मठ नामक पुस्तक से लिया गया, बंकिम चंद्र जी रचयिता। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ पे। देशबंधु के नाम से किसे जाना जाता? जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद, चितरंजन दास, इनमें से कोई नहीं। जवाहरलाल नेहरू को चाचा नेहरू के नाम से जाना जाता है। प्रतिवर्ष चौदह नवंबर को इनका जन्म दिवस किस रूप में मनाया जाता है? चौदह नवंबर को इनका जन्म दिवस बाल दिवस के रूप में मनाया जाता है। यहाँ पे चितरंजन दास राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, महात्मा गांधी का जन्म कहाँ हुआ था? अमेठी, मोदीनगर, पोरबंदर या गांधीनगर? तो महात्मा गांधी का जन्म कहाँ हुआ था? दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को गुजरात के पोरबंदर में गांधी जी का जन्म होता है। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा, पोरबंदर। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? पंडित नेहरू, राजगोपालाचारी, माउंटबेटन या डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। यदि पूछा जाए स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल तो वो कौन थे? वो चक्रवर्ती सी राजगोपालाचारी थे। परंतु ऐसे ऑप्शन सी राइट होगा, माउंटबेटन थे। प्रथम गवर्नर जनरल माउंटबेटन थे, प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल सी राजगोपालाचारी थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? गोपाल कृष्ण गोखले, मदन मोहन मालवीय या महात्मा गांधी या इनमें से कोई नहीं? तो गोपाल कृष्ण गोखले, महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले थे। यहाँ पे ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। मदन मोहन मालवीय ने ही बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, लाला लाजपत राय को किस नाम से जाना जाता? शेर पंजाब के नाम से जाना जाता या पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता? ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। आपको बताया गया है 1927 में साइमन कमीशन बना था और 1928 में भारत आया था, और जब भारत आया था उस समय लाला लाजपत राय ने घनघोर विरोध किया था और इसके विरोध में अपनी जान दे दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमजद अली खान संबंधित है किस वाद्य यंत्र के प्रसिद्ध वादक थे अमजद अली खान? सरोद, संतूर, तबला या गिटार? तो प्रसिद्ध किस वाद्य यंत्र के थे? सरोद वाद्य यंत्र के वादक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के दूसरे प्रधानमंत्री कौन है? पहले पहले कौन है? पहले पंडित जवाहरलाल नेहरू जी। दूसरे कौन है? दूसरे थे लाल बहादुर शास्त्री जी। उन्नीस सौ पैंसठ में, उन्नीस सौ पैंसठ में क्या होता है? भारत और पाकिस्तान के मध्य युद्ध होता है। उन्नीस सौ छियासठ में उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद में एक समझौता होता है जिसका नाम ताशकंद समझौता था, और उसी दौरान उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद में ही लाला लाजपत राय सॉरी लाल बहादुर शास्त्री जी की मृत्यु होती है। इसीलिए एकमात्र ऐसे प्रधानमंत्री थे शास्त्री जी जिनकी मृत्यु विदेश में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, गिरिजा देवी निम्न में से किस क्षेत्र से संबंधित? साहित्य, संगीतकार, अभिनेता, संगीतकार या नर्तक? तो गिरिजा देवी एक प्रसिद्ध संगीतकार थी। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजीव गांधी की बम धमाके में मृत्यु कहाँ हुई थी? कोच्चि, विजयवाड़ा, श्री पेरम्बूर या कोलकाता? तो उन्नीस सौ इक्यानवे में राजीव गांधी जी की बम धमाके से मृत्यु हुई थी श्री पेरम्बूर कर्नाटक, पेरम्बदूर कर्नाटक में। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ पे। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया? सुभाष चंद्र बोस, चरण सिंह, लाल बहादुर शास्त्री या जवाहरलाल नेहरू? तो जय जवान जय किसान का नारा दिया था लाल बहादुर शास्त्री जी ने, जो भारत के दूसरे प्रधानमंत्री थे, और जो भी बातें होनी थी वो हम ऊपर के क्वेश्चन में कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला राष्ट्रपति कौन था? प्रणब मुखर्जी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, प्रतिभा पाटिल, लाल कृष्ण आडवाणी। तो इनके बारे में भी हम बात कर चुके हैं। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जिनका कार्यकाल सबसे लंबा रहा था, भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। और संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष भी कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। ध्यान रहे, अस्थायी अध्यक्ष या प्रथम अध्यक्ष की बात करें तो वो सच्चिदानंद सिन्हा थे, और स्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को दूसरी बैठक में बनाया गया था। प्रतिभा पाटिल भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन रही है? प्रतिभा पाटिल। और दूसरी महिला राष्ट्रपति आप सभी जानते हो वर्तमान में महामहिम द्रौपदी मुर्मू।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन कभी भारत का वित्त मंत्री नहीं रहा? वित्त मंत्री कौन नहीं रहा? ये अच्छा क्वेश्चन है। डॉक्टर मनमोहन सिंह उन्नीस सौ इक्यानवे की महामंदी के दौरान डॉक्टर मनमोहन सिंह जी भारत के वित्त मंत्री थे। श्री पी चिदम्बरम, श्री यशवंत सिन्हा या श्री कमलनाथ? तो इनमें से श्री कमलनाथ कभी भी भारत के वित्त मंत्री नहीं रहे, ये तीनों वित्त मंत्री रह चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय का नाम बताइए। आप सभी जानते हो राकेश शर्मा थे। ऑप्शन ए में राकेश शर्मा, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली भारत की प्रथम महिला थी, कौन थी? पीटी उषा, कर्णम मल्लेश्वरी, बचेंद्री पाल, फातिमा बीबी। पीटी उषा को उड़न परी के नाम से जाना जाता है। यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन सी होगा, बचेंद्री पाल। फातिमा बीबी, सर्वोच्च न्यायालय में प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? फातिमा बीबी थी। परंतु उच्च न्यायालय में महिला न्यायाधीश की बात करें तो वो लीला सेठ थी और कहाँ के उच्च न्यायालय में थी? हिमाचल प्रदेश के उच्च न्यायालय में थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के निर्माता कौन है? पंडित जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, सरोजिनी नायडू या इनमें से कोई नहीं। तो ये आप सभी जानते हो, कल ही इनका जन्मदिवस मनाया गया था। भारत के महान पुरुष थे डॉक्टर बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर जी थे, जिन्होंने कहा था का शिक्ष कहा था कि शिक्षा वह शेरनी का दूध है जो जितना पिएगा वो उतना ही दहाड़ेगा। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम महिला एयर मार्शल कौन थी? दुर्बा बनर्जी, पद्मावती बंदोपाध्याय, सुब्रतो मुखर्जी या गीता ठाकुर? तो प्रथम महिला एयर मार्शल थी पद्मावती बंदोपाध्याय। ऑप्शन बी में पद्मावती बंदोपाध्याय है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अलीगढ़ आंदोलन के संस्थापक कौन है? मोहम्मद जीना, लियाकत अली, सर सैयद अहमद खान या शौकत अली? तो यहाँ पे ऑप्शन सी राइट होगा, सर सैयद अहमद खान अलीगढ़ आंदोलन के संस्थापक थे। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होने वाला है। शौकत अली और मोहम्मद अली दो भाई थे जिन्हें अली बंधुओं के नाम से जाना जाता है और उन्होंने ही कौन सा आंदोलन चलाया था? खिलाफत आंदोलन चलाया था गांधी जी की प्रेरणा से। नेक्स्ट क्वेश्चन, जवाहरलाल नेहरू का जन्म कब हुआ था? चौदह नवंबर अठारह सौ नवासी, पाँच सितंबर अठारह सौ उन्यासी, दो अक्टूबर अठारह सौ उन्यासी, पाँच नवंबर अठारह सौ नवासी। तो अभी अभी ऊपर के एक क्वेश्चन में आपको बताया था कि पंडित नेहरू जी के जन्म दिवस को बाल दिवस के नाम रूप में मनाया जाता है। तो कब मनाया जाता है? चौदह नवंबर को। तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, चौदह नवंबर अठारह सौ नवासी को नेहरू जी का जन्म हुआ था। दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को, कब? उनहत्तर को किसका जन्म हुआ था? गांधी जी का जन्म हुआ था। और इस दिन को किस रूप में मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो पाँच सितंबर को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है।
आज़ाद भारत के पहले शिक्षा मंत्री कौन थे? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, डॉक्टर राधाकृष्णन, सरदार पटेल या इनमें से कोई नहीं? तो शिक्षा मंत्री के रूप में पहले पद किसे सर्जित किया गया था? ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पे, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद थे, जिन्होंने कहा था, क्या कहा था कि सपने वो नहीं होते हैं जो हम नींद में देखते हैं, जबकि सपने वो होते हैं जो हमें सोने नहीं देते हैं। डॉक्टर राधाकृष्णन के बारे में हम चर्चा कर चुके हैं। सरदार पटेल, सरदार पटेल को भारत के बिस्मार्क के रूप में जाना जाता है। इन्होंने भारत के एकीकरण करने का श्रेय प्राप्त किया है और सरदार पटेल को सरदार की उपाधि बारदोली आंदोलन के समय वहां की महिलाओं द्वारा दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वतंत्र भारत की पहली महिला गवर्नर कौन थी? राज्यपाल कौन थी? विजयलक्ष्मी पंडित, शीला दीक्षित, सरोजिनी नायडू या इनमें से कोई नहीं? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी राइट होगा, सरोजिनी नायडू भारत की पहली महिला राज्यपाल थी जो उत्तर प्रदेश की राज्यपाल रही थी। इसके अलावा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष भी रह चुकी है। यदि बात आए स्वतंत्र भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री की तो वो सुचेता कृपलानी थी। Next question, nightingale of India के नाम से किसे जाना जाता है? तो वो भी कौन थी? सरोजिनी नायडू थी। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ पे। भारत में परमाणु ऊर्जा के पिता के रूप में किसे जाना जाता है या पिता के नाम से किसे जाना जाता है? परमाणु ऊर्जा के पिता डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा थे। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। डॉक्टर विक्रम साराभाई इसरो के जनक कहे जाते हैं डॉक्टर विक्रम साराभाई को। और इसरो के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? वर्तमान में चीफ है सोमनाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? दिल्ली चलो तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, जय हिंद, किसने दिया था ये सभी नारे? सुभाष चंद्र बोस ने। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। सुभाष चंद्र बोस के बारे में हम चर्चा कर चुके हैं, इन चारों ऑप्शनों के बारे में भी ऊपर चर्चा कर चुके। उस्ताद जाकिर हुसैन किस वाद्य यंत्र से जुड़े हुए थे? जाकिर हुसैन का वाद्य यंत्र कौन सा था? तबला वाद्य यंत्र था। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पे। अन्ना हजारे किस राज्य के रहने वाले? अन्ना तुम संघर्ष करो हम तुम्हारे साथ हैं, भ्रष्टाचार के खिलाफ आंदोलन किया था अन्ना हजारे ने। किस राज्य से है ये? महाराष्ट्र से। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पे। पंडित शिव कुमार शर्मा का संबंध किस वाद्य यंत्र से? तबला, सितार, सरोद या संतूर? तो शिव कुमार शर्मा का संबंध संतूर वाद्य यंत्र से है। ऑप्शन डी में संतूर दिया गया, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की? आपको बताया गया किसके समय में? डफरिन के समय में अठारह में स्कॉटलैंड के आईसीएस अधिकारी ए ओ ह्यूम द्वारा की गई थी। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। प्रथम अध्यक्ष उमेश चंद्र बनर्जी को बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का लौह पुरुष किसे कहा जाता? सरदार वल्लभ भाई पटेल। भारत का बिस्मार्क, भारत का लौह पुरुष, सरदार की उपाधि बारदोली आंदोलन के समय मिली थी। ऑप्शन ए राइट होगा, सरदार वल्लभ भाई पटेल को ही लौह पुरुष के रूप में जाना जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, आर के लक्ष्मण किससे संबंधित है? जल सेना, वायुसेना, साहित्य या कार्टूनिस्ट? तो आर के लक्ष्मण एक कार्टूनिस्ट थे प्रसिद्ध। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट, अंबेडकर का एक सिद्धांत था, क्या सिद्धांत था अंबेडकर जी का? आत्मसम्मान, गुलाम शासन, जाति का अभाव या इनमें से कोई नहीं। तो अंबेडकर जी का क्या सिद्धांत था यह आप अच्छी तरह से बता सकते हो ऑप्शन पढ़ के। जाति का अभाव ये एक अंबेडकर जी का सिद्धांत था। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ। अविस्मरणीय साहित्यिक चरित्र स्वामी किसने बनाया था? मुल्क राज आनंद, हरिवंश राय बच्चन, आर के नारायण या विक्रम सेठ। तो अविस्मरणीय साहित्यिक चरित्र स्वामी किसने बनाया था? यह आर के नारायण ने बनाया था। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन है? इनके बारे में भी हम चर्चा कर चुके हैं। इंदिरा गांधी पहली प्रधानमंत्री थी, सरोजनी नायडू पहली राज्यपाल थी, तो प्रतिभा पाटिल राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए राइट होगा। उन्नीस सौ इकहत्तर के युद्ध के बाद किन्हें भारत के फील्ड मार्शल के पद से अलंकृत किया था? उन्नीस सौ इकहत्तर के समय भारत के गवर्नर, सॉरी भारत की सेना के जनरल कौन थे? मोनेक्सो थे और उन्हें ही प्रथम भारतीय फील्ड मार्शल बनाया गया था। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा, मोनेक्सो थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय गीत के रचयिता कौन है? राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम आनंद मठ से लिया गया, बंकिम चंद्र चटर्जी थे। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, उन्नीस सौ पैंसठ के युद्ध के दौरान भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? उन्नीस सौ पैंसठ का युद्ध हुआ था, जवाहरलाल नेहरू थे, लाल बहादुर शास्त्री, इंदिरा गांधी या मोरारजी देसाई। तो कौन थे उस समय? लाल बहादुर शास्त्री थे। भारत और पाकिस्तान के मध्य ये युद्ध हुआ था। ऑप्शन बी राइट होगा यहाँ पे। बिरजू महाराज का नाम किस लिए जाना जाता है? मणिपुरी नृत्य, ओडिसी नृत्य, कथक नृत्य या भंगड़ा नृत्य। भंगड़ा नृत्य पंजाब से संबंधित है। यहाँ पे कथक नृत्य जो संपूर्ण उत्तर भारत में किया जाता है। वैसे सामान्य तौर पर इनके दो घराने, एक तो लखनऊ घराना और दूसरा जयपुर घराना है। तो बिरजू महाराज इसी से संबंधित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुश्री रीना कौशल कौन सी पहली भारतीय महिला थी? तो सुश्री रीना कौशल दक्षिण ध्रुव के लिए स्की करने वाली पहली भारतीय महिला थी। ऑप्शन सी में दक्षिण ध्रुव के लिए स्की करने का ऑप्शन है, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। भारत में चलित न्यायालय किसका मानस पुत्र है? भारत में चलित न्यायालय न्यायमूर्ति भगवती का मानस पुत्र है। ऑप्शन ए में दिया गया, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीमांत गांधी किसे कहा जाता है? सीमांत गांधी महात्मा गांधी, खान अब्दुल गफ्फार खान, मौलाना आजाद या मोहम्मद इकबाल। तो किसे कहा जाता है? मौलाना आजाद को तो मिसाइल मैन के नाम से जाना जाता है। खान अब्दुल गफ्फार खान इनका राइट आंसर होगा, ऑप्शन बी राइट होगा यहाँ पे। भारत का कौन सा पायलट 27 फरवरी 2019 को पाकिस्तानी क्षेत्र में उतर गया था? ये तो आप सभी बता सकते हो, सभी ने देखे हैं। ऑप्शन बी राइट होगा, अभिनंदन वर्धमान थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, कारगिल युद्ध के समय भारतीय सेना के जनरल कौन थे? VP Malik, N C Vij, A N Rai या ओपी मल्होत्रा। तो कारगिल युद्ध के समय भारतीय सेना के जनरल कौन थे? वीपी मलिक थे। ऑप्शन ए राइट होगा यहाँ पे।
नेक्स्ट, उन्नीस सौ इकहत्तर के भारत पाक युद्ध के समय भारतीय सेना के जनरल कौन थे? अभी अभी आपको बताया था, जनरल मोनेक्सो थे। ऑप्शन ए राइट होगा, जिन्हें प्रथम फील्ड मार्शल के पद से अलंकृत किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा का पहला अध्यक्ष कौन था? M A Ayyangar, G V Mavalankar, Hukum Singh या संजीवा रेड्डी? तो गणेश वासुदेव मावलंकर या जीवी मावलंकर लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे। वर्तमान अध्यक्ष कौन थे? वर्तमान अध्यक्ष सॉरी वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो ओम बिरला है, जो कोटा बूंदी से सांसद है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उन्नीस सौ पैंसठ के भारत पाक युद्ध के समय भारतीय सेना के जनरल कौन थे? तो कौन थे उन्नीस सौ पैंसठ के समय में? R N Thapar, J N Chaudhary, K S Thimayya या पी पी कुमार मंगलम। तो उन्नीस सौ इकहत्तर के समय तो मोनेक्सो थे, उन्नीस सौ पैंसठ के समय जे एन चौधरी थे। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। सर्वोच्च न्यायालय में नियुक्त होने वाली प्रथम महिला जज कौन थी? सुप्रीम कोर्ट में नियुक्त होने वाली अभी अभी हम ऊपर एक प्रश्न में चर्चा कर चुके हैं, मीरा साहिबा फातिमा बीबी थी। ऑप्शन सी में दिया गया, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, करो या मरो का नारा किसने दिया था? तो आप सभी जानते हो भारत छोड़ो आंदोलन के समय में उन्नीस सौ बयालीस में महात्मा गांधी जी ने करो या मरो का आंदोलन सॉरी करो या मरो का नारा दिया था। नेक्स्ट, शांति निकेतन निम्न में से किस व्यक्ति से संबंधित है? अच्छा क्वेश्चन है, जिन्हें गुरुदेव की उपाधि दी गई थी। शांति निकेतन रविंद्रनाथ टैगोर से संबंधित है और रविंद्रनाथ टैगोर को एशिया का पहला नोबेल पुरस्कार मिला था उन्नीस सौ तेरह में उनकी प्रसिद्ध पुस्तक गीतांजलि के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्जिकल स्ट्राइक सितंबर 2016 के समय भारतीय सेना के जनरल कौन थे? सर्जिकल स्ट्राइक 2016 के समय जनरल दलबीर सिंह सुहाग थे, जो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में जज भी बने थे। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? इसकी भी हम चर्चा कर चुके हैं, कौन थे भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति या राज्यसभा के प्रथम पदेन सभापति? डॉक्टर राधाकृष्णन थे। और इनके जन्म दिवस को पाँच सितंबर को प्रतिवर्ष किस रूप में मनाया जाता है? शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वतंत्रता के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? जवाहरलाल नेहरू, पट्टाभी सीतारमैया, जे बी कृपलानी या पुरुषोत्तम दास टंडन? तो स्वतंत्रता के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? जे बी कृपलानी थे। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट, पंडित केलुचरण महापात्र का नाम किससे जुड़ा हुआ है? पंडित केलुचरण महापात्र का नाम कथक, कुचिपुड़ी, भारतनाट्यम या ओडिसी? तो पंडित केलुचरण महापात्र का नाम भारतनाट्यम से जुड़ा हुआ है। भारतनाट्यम पहला शास्त्रीय नृत्य और तमिलनाडु का प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उस राष्ट्रपति का नाम बताओ जो एक बार से अधिक कार्यकाल के लिए चुने गए थे। भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ही थे। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्जिकल स्ट्राइक सितंबर 2016 के समय भारत के रक्षा मंत्री कौन थे? पहले प्रश्न आया था कौन सा था? पहले प्रश्न आया था कि सेना के जनरल कौन थे, अब आया रक्षा मंत्री कौन थे। तो उस समय भारत के रक्षा मंत्री कौन थे? मनोहर पारिकर थे। ऑप्शन बी में मनोहर पारिकर है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होने वाला है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, तो ये थे भारतीय महत्वपूर्ण व्यक्तित्व। अब बात करने वाले अंतर्राष्ट्रीय हस्तियों के बारे में। तो अंतर्राष्ट्रीय व्यक्तित्व में पहला प्रश्न दिया गया कि मार्क्सवाद का मुख्य समर्थक किसे माना जाता है? M N Roy, Karl Marx, U Bloch या फोरियर को। तो किसे माना जाता है? मार्क्सवाद का मुख्य समर्थक कार्ल मार्क्स को माना जाता है। ऑप्शन बी राइट होगा यहाँ पे। निम्न में से किसे अक्सर ब्लैक पर्ल कहकर भी संबोधित किया जाता है? तो फुटबॉल का प्रसिद्ध खिलाड़ी ब्राजील का पेले था, उसे ब्लैक पर्ल कहकर संबोधित किया जाता था। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेपोलियन बोनापार्ट कहाँ का था? कहाँ का था नेपोलियन बोनापार्ट? फ्रांस का था। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। और भारतीय नेपोलियन किसे कहा जाता है? भारतीय नेपोलियन समुद्रगुप्त को कहा जाता है। मुझे तो ऐसा लगता है समुद्रगुप्त के बारे में पढ़ते हैं तो फ्रांसीसियों को यह कहना चाहिए कि फ्रांसीसी समुद्रगुप्त कौन था, तो वो नेपोलियन बोनापार्ट था, क्योंकि समुद्रगुप्त बहुत ही प्रसिद्ध व्यक्ति थे, प्रसिद्ध राजा और विद्वान व्यक्ति हुआ करते थे उस समय के। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व की प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी कौन थी? श्रीमती इंदिरा गांधी, श्रीमती मार्गरेट थैचर, श्रीमती श्रीमाओ भंडारनायके या मेरिया इसाबेल। श्रीमती इंदिरा गांधी, हम चर्चा कर चुके हैं कि भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री थी। श्रीमती मार्गरेट थैचर यह भी पहली महिला प्रधानमंत्री थी, परंतु कहाँ की थी? भारत की तो नहीं थी, इंदिरा गांधी थी। विश्व की भी नहीं थी, विश्व की श्रीमती श्रीमाओ भंडारनायके थी, श्रीलंका से थी। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। तो यह ब्रिटेन की प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी मेरिया इसाबेल या इसाबेल पेरो, अर्जेंटीना की महिला जो विश्व की प्रथम महिला राष्ट्रपति है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुश्री कौन थी जो विश्व की प्रथम महिला राष्ट्रपति? अभी अभी हम चर्चा कर चुके हैं, अर्जेंटीना की महिला थी मेरिया इसाबेल या इसाबेल पेरो। बाकी तीनों ऑप्शनों की भी हम चर्चा कर चुके हैं कि यह ब्रिटेन की प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी, इंदिरा गांधी भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री, भंडारनायके विश्व की प्रथम महिला प्रधानमंत्री। यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिखाइल कालाश्निकोव किसके मशहूर खोजकर्ता थे? बहुत अच्छा क्वेश्चन है और इसके बारे में आप सभी जानते हो, हर युवा दिलों की धड़कन कौन थे? ए के फोर्टी सेवन के खोजकर्ता थे। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने किया था। ऑप्शन बी में Alexander Graham Bell, option B इसका करेक्ट आंसर होगा। संसार में सबसे पहली महिला प्रधानमंत्री किस देश की थी? इसकी भी चर्चा कर चुके। कौन थी? श्रीमती श्रीमाओ भंडारनायके थी। किस देश की थी? तो श्रीलंका की थी। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, उन्नीस सौ चौरानवे में दक्षिण अफ्रीका का पहला अश्वेत राष्ट्रपति कौन बना था? इसके बारे में आप सभी जानते हो, सभी जानते हो, नेल्सन मंडेला बने थे। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, परमाणु सिद्धांत की खोज किसने की थी?
Benjamin, Marie Curie, Albert Einstein या जॉन डाल्टन। तो परमाणु सिद्धांत की खोज जॉन डाल्टन ने की थी। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो ये थे प्रमुख व्यक्तित्व। अब हम पुस्तकों की चर्चा करते हैं कि कौन सी पुस्तक किसने लिखी थी। बहुत अच्छे क्वेश्चन बनते हैं यहाँ से भी और कन्फर्म पूछे भी जाते हैं। रामायण ग्रंथ किसने लिखा? वाल्मीकि, वेदव्यास, सूरदास, कालिदास। कालिदास अभिज्ञान शकुंतलम, मेघदूतम, रघुवंशम प्रसिद्ध रचना थी कालिदास की। वेदव्यास ने कौन सी लिखी थी? महाभारत लिखी थी, गीता लिखी थी, वाल्मीकि जी ने रामायण लिखी थी। परंतु ध्यान रहे रामचरित मानस किसने लिखा? तो वो तुलसीदास जी ने लिखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, पवित्र ग्रंथ गीता किसके द्वारा लिखी गई? हम चर्चा कर चुके हैं, गीता और महाभारत वेद व्यास द्वारा लिखी गई थी। Next, my experiment with truth पुस्तक के लेखक कौन थे? सत्य के साथ मेरे प्रयोग महात्मा गांधी जी थे। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट, मेघदूत के रचयिता कौन? मेघदूतम, रघुवंशम, अभिज्ञान शकुंतलम किस कौन थे इसके रचनाकार? कालिदास थे। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैकबेथ किताब किसने लिखी थी? मैकबेथ मेगास्थनीज, मेगास्थनीज की प्रसिद्ध पुस्तक है इंडिका। मेगास्थनीज भारत आने वाला पहला व्यक्ति विदेशी यात्री था, दार्शनिक था। यहाँ पे शेक्सपियर इसका राइट आंसर हो जाएगा, मैकबेथ पुस्तक शेक्सपियर की। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिख धर्म की धार्मिक पुस्तक कौन सी है या उसका नाम क्या है? गुरु ग्रंथ साहिब है। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पे। कल्हण की रचना कौन सी है? कल्हण किस पुस्तक के लेखक थे? कवितावली, गोदान, मेघदूत या राज तरंगिणी। तो कल्हण की पुस्तक का नाम क्या है? कल्हण की पुस्तक का नाम है राज तरंगिणी। राज तरंगिणी के लेखक कल्हण। गोदान उपन्यास किसका है? मुंशी प्रेमचंद का गोदान उपन्यास है। डिस्कवरी ऑफ इंडिया किसने लिखी थी? भारत की खोज पुस्तक के लेखक थे Pandit Jawaharlal Nehru. Option number A right होगा यहाँ पे। महाभारत के रचयिता इसके बारे में भी हम पढ़ चुके हैं, महर्षि वेदव्यास थे। नेक्स्ट, इंडिका पुस्तक किसकी है? इनकी भी हम बात कर चुके हैं, भारत आने वाले पहले दार्शनिक। ऑप्शन डी राइट होगा। चाणक्य, विष्णुगुप्त कौटिल्य, इनकी पुस्तक थी अर्थशास्त्र। विष्णु शर्मा की प्रसिद्ध पुस्तक का नाम पंचतंत्र है और कालिदास जी के बारे में हम चर्चा कर चुके हैं। हायर देन होप किसकी जीवनी है? Higher than hope Mother Teresa, Nelson Mandela, Bishop Tutu या इनमें से कोई नहीं। नेल्सन मंडेला की आत्मकथा higher than hope, option B right होगा। दक्षिण अफ्रीका के पहले अश्वेत राष्ट्रपति थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, वंदे मातरम किस पुस्तक से लिया गया? आपको बताया गया आनंद मठ से लिया गया। आनंद मठ बंकिम चंद्र चटर्जी की पुस्तक है। ऑप्शन सी राइट होगा। गीतांजलि रविंद्रनाथ टैगोर की है, जिसके लिए उन्हें 1913 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था।
सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया? यह मुंडक उपनिषद से लिया गया। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा समाचार पत्र भारत का एक प्रमुख अंग्रेजी समाचार पत्र था? कौन सा था अंग्रेजी समाचार पत्र? टाइम्स ऑफ इंडिया था। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, रघुवंशम नामक पुस्तक किसने लिखी थी? आप सभी जानते हो, अभिज्ञान शकुंतलम, मेघदूतम, रघुवंशम कालिदास की पुस्तक है। ऑप्शन बी राइट होगा। गाइड पुस्तक के लेखक कौन है? गाइड पुस्तक के लेखक आर के नारायण है। ऑप्शन बी राइट होगा यहाँ पर भी। कामायनी के लेखक कौन? अच्छी क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। कामायनी के लेखक विष्णु शर्मा पंचतंत्र के लेखक है। यहाँ पे राइट आंसर कौन सा होगा? ऑप्शन सी होगा। कामायनी के लेखक है कौन है? जयशंकर प्रसाद है। और भारत के इतिहास में तीन कवियों को छायावादी कवि के नाम से जाना जाता है, वो कौन कौन से थे? पंत प्रसाद निराला, सुमित्रानंद पर पंत, जयशंकर प्रसाद और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, ये तीन छायावादी कवि थे। Next question, the invisible man के लेखक कौन है? इनविजिबल मैन पुस्तक के लेखक कौन थे? H G Wells, Charles Dickens, Charles Lamb या इनमें से कोई नहीं। तो एच जी वेल्स इसका right answer option A right होगा यहाँ पे। लज्जा नामक पुस्तक किसकी है या लज्जा नामक किताब की लेखिका का नाम क्या है? तो लज्जा नामक पुस्तक की लेखिका का नाम है Taslima Nasreen. Option number B right होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, मालगुड़ी डेज पुस्तक के लेखक कौन है? तो मालगुड़ी डेज पुस्तक के लेखक भी कौन है? जो गाइड पुस्तक के लेखक है R K Narayanan. Option B right होगा। तो यह थी पुस्तकें। अब हम बात करने वाले पुरस्कारों से संबंधित। तो सर्वोच्च गैर सैनिक वीरता पुरस्कार पदक कौन सा है? भारत का सर्वोच्च सम्मान कौन सा? भारत रत्न। और भारत का सैनिक वीरता पुरस्कार कौन सा? परमवीर चक्र। और गैर सैनिक वीरता पुरस्कार कौन सा? तो वो अशोक चक्र। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पे। नोबेल पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कौन थे? पहले भारतीय ही नहीं, पहले एशिया के पहले व्यक्ति थे रविंद्रनाथ टैगोर। 1913 में गीतांजलि के लिए दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कौन सा? ये आपको बता चुके हैं, भारत रत्न। एक मिनट, नागरिक पुरस्कार भारत रत्न है। ऑप्शन सी में भारत रत्न है, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मदर टेरेसा को नोबेल पुरस्कार कब मिला था? मदर टेरेसा भी पहली महिला है जिन्हें नोबेल पुरस्कार प्राप्त, पहली भारतीय महिला है जिन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था और यह नोबेल पुरस्कार इन्हें शांति के लिए मिला था। ऑप्शन ए राइट होगा यहाँ पे। किस खिलाड़ी को भारत रत्न मिला? भारत रत्न मिलने वाला खिलाड़ी कौन था? सचिन तेंदुलकर था। परंतु ध्यान रहे, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाला पहला खिलाड़ी विश्वनाथ आनंद था। नेक्स्ट क्वेश्चन, द्रोणाचार्य पुरस्कार किसे दिया जाता? एक दिया जाता अर्जुन पुरस्कार और एक दिया जाता द्रोणाचार्य पुरस्कार। आपको पता है अर्जुन और द्रोणाचार्य में कौन सा संबंध है? गुरु और शिष्य का संबंध है। तो खिलाड़ी को तो अर्जुन दिया जाता है और जो कोच होता है उसे द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया जाता है। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, खेल के कोच को द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसको भारत रत्न नहीं मिला? सीवी रमन, डॉक्टर राधाकृष्णन, इन्हें सर्वप्रथम भारत रत्न मिला था। यहाँ पे सचिन तेंदुलकर को मिल चुका है, ये एकमात्र खिलाड़ी है जिन्हें भारत रत्न मिल चुका है। यहाँ पे ऑप्शन ए राइट होगा। मोदी जी को अभी तक भारत रत्न नहीं मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ज्ञानपीठ ज्ञानपीठ पुरस्कार का संबंध किससे है? ये साहित्य से। पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार उन्नीस सौ पैंसठ में किसे मिला था? मलयालम भाषा के लिए जी शंकर कुरूप को मिला था। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन थे? ये लो क्वेश्चन आ गया, जी शंकर कुरूप या Govind Shankar Kurup, option B right हो जाएगा। नेक्स्ट, पुलित्जर पुरस्कार संबंधित है, किससे संबंधित है पुलित्जर पुरस्कार? यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, पत्रकारिता से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया, होमी भाभा पुरस्कार किस फील्ड में विशेष योगदान के लिए दिया जाता है? तो होमी भाभा पुरस्कार, होमी जहांगीर भाभा कौन थे? परमाणु ऊर्जा के पितामह के रूप में जाना जाता है, तो परमाणु ऊर्जा में ही दिया जाता है। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। ऑस्कर पुरस्कार किस क्षेत्र में योगदान के लिए दिया जाता है? ऑस्कर पुरस्कार किस क्षेत्र के लिए दिया जाता है? तो ये सिनेमा क्षेत्र के लिए दिया जाता है ऑस्कर पुरस्कार। ऑप्शन ए में सिनेमा क्षेत्र है, ऑप्शन ए राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट, अर्जुन अवार्ड दिया जाता है, यह आपको बता चुके हैं कि द्रोणाचार्य कोच को दिया जाता है और अर्जुन खिलाड़ी को दिया जाता है, विशिष्ट खिलाड़ियों के लिए होता है। श्री अटल बिहारी वाजपेयी तथा मदन मोहन मालवीय को 2015 में भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा होता है? भारत रत्न होता है, वो प्रदान किया गया था। ऑप्शन ए राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अर्जुन पुरस्कार कब शुरू किया गया? अच्छा क्वेश्चन है, अर्जुन पुरस्कार कब शुरू किया गया था? तो यह उन्नीस सौ इकसठ में शुरू किया गया था। ऑप्शन बी में उन्नीस सौ इकसठ है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट दिया गया है, निम्न में से किसे भारतीय नागरिक किस भारतीय नागरिक को नोबेल शांति पुरस्कार 2014 से सम्मानित किया गया? तो मदर टेरेसा प्रथम भारतीय महिला थी जिन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया था और यह भी शांति के क्षेत्र में दिया गया था। यहाँ पे 2014 में किसे दिया गया था? कैलाश सत्यार्थी को दिया गया था शांति के लिए। ऑप्शन बी राइट होगा यहाँ पे। निम्न में से कौन सा देश का सर्वोच्च खेल पुरस्कार? पहले देश का सर्वोच्च खेल पुरस्कार था राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, परंतु वर्तमान में उसका नाम बदल कर क्या कर दिया गया? मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। हॉकी के जादूगर के नाम से प्रसिद्ध है मेजर ध्यानचंद, जिनके जन्मदिवस को प्रतिवर्ष उनतीस अगस्त कब आता है उनका जन्मदिवस? उनतीस अगस्त को खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन भारत रत्न से सम्मानित नहीं है? Rajiv Gandhi, J R D Tata, Mother Teresa या इनमें से कोई नहीं? तो कौन सम्मानित नहीं है? देखिए राजीव गांधी को भी भारत रत्न मिल चुका, जे आर डी टाटा को भी मिल चुका और मदर टेरेसा को भी मिल चुका। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं।
वीरता का सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा? तो वीरता का सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा? यह होगा परमवीर चक्र। और गैर सैनिक वीरता का पुरस्कार कौन सा हो जाएगा? वो अशोक चक्र हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पे। तो यह थे आपके आज के पार्ट के प्रमुख प्रश्न। लगभग सौ से ज़्यादा क्वेश्चन हम कर चुके हैं और अब आपके टोटल आठ सौ तैंतालीस प्रश्न है, जिसमें आपके सात सौ के लगभग या छः सौ निन्यानवे प्रश्न हो चुके हैं, एक सौ तैंतालीस या चौवालीस प्रश्न है जो नेक्स्ट पार्ट में कंप्लीट हो जाएंगे और वो जल्द ही कल सुबह या कल शाम से पहले पहले आप तक वीडियो पहुंच जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में जल्दी ही, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।